इस वीडियो में आज आप लोग को इस तरीके से बेडशीट डिज़ाइन बनाकर दिखाने जा रहे हैं। आप इसे baby bedsheet, pillow cover, cushion cover, single double कुछ भी बना सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है और बनने के बाद आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तो हमने वाइट, रेड, ग्रीन लिया है और ये देखिए कितना प्यारा बनने के बाद आया है। इसका फिनिशिंग आप लोग देख सकते हैं। तो बिना स्किप के पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, तभी आप लोग के समझ में आएगा। स्टेप बाय स्टेप हमने बनाकर बताया है। तो बिना देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज आप लोग को हम इस तरीके से बेडशीट डिजाइन बनाकर दिखाने जा रहे हैं और इसके लिए हमने तीन कलर का कपड़ा लिया है। हमने रेड लिया है, व्हाइट लिया है, ग्रीन लिया है। कलर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो चलिए इसका मेजरमेंट आप लोग को बता दें, लंबाई चौड़ाई कौन कितना पीसेस है। तो हमने लिया है इस तरीके से पट्टी। तो हमारा ढाई इंच चौड़ाई में पट्टी है, लंबाई अपने हिसाब से ले सकते हैं जितना भी आपको ज़रूरत हो। और ये वाला तीन इंच लंबाई, तीन इंच चौड़ाई एक पीसेस है ग्रीन वाला। और ये ग्रीन वाला हमारा चार इंच लंबाई, चार इंच चौड़ाई, चार पीसेस है। वाइट वाला हमने लिया है दो पीसेस। ये है हमारा ढाई इंच लंबाई, ढाई इंच चौड़ाई, चारों तरफ से बराबर है, सॉरी चार पीसेस है वाइट वाला। और रेड वाला भी हमारा चार पीसेस है, चौड़ाई में तीन इंच है, लंबाई में चार इंच है, ये देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए इसको आप लोग को बता दें किस तरीके से हमें करना है। जो हमारा वाइट वाला पीसेस है हम अच्छे तरीके से बराबर कर कर फोल्ड कर लेंगे और बीच से हम कर लेंगे कटिंग। तो हमने कटिंग कर लिया। फिर जो हमारा रेड वाला पीसेस है पूरे पीसेस को हम इस तरीके से अच्छे तरीके से बराबर कर कर फोल्ड कर लेंगे और बीच में हम निशान लगा लेंगे। ये देखिए इस साइड हमने निशान लगा लिया और इस साइड भी, दोनों साइड हमें सेम ही निशान लगाना है। तो देखिए हमने इस तरीके से निशान लगा लिया। बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगता है, आप लोग देख सके हैं किस तरीके से ये कितना प्यारा लग रहा है। आप लोग ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो रेड के ऊपर हमने ग्रीन वाला पट्टी लिया है और इसके ऊपर देखिए हमने सिलाई कर दिया ये इस तरीके से। तो हमारा इस तरीके से आया है। अब हमें जो हमारा रेड वाला पीसेस है उसके ऊपर से हमें ग्रीन वाले पट्टी को कटिंग कर देना है। आप लोग अगर बनाइएगा तो ग्रीन हमने ज़्यादा रखा है, ग्रीन आप लोग मतलब कम रखिएगा, जैसे वाइट ज़्यादा रखेंगे, रेड तो और भी प्यारा लगेगा ये जो डिज़ाइन है। तो ये देखिए हमने इस साइड भी इसको सिलाई कर कर इस तरीके से इस साइड भी हमने कर दिया। अब इसको हम अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर दें। तो देखिए हमने इस साइड भी इसको सिलाई कर कर सिलाई कर दिया है। अब इसको हम कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए हमने अच्छे तरीके से बराबर कर कर ये कटिंग कर दिया, ये देखिए इस तरीके से। तो ये हमारा एक पीसेस इस तरीके से बनकर तैयार हो गया है। और अब हम आप लोग को दूसरा भी कर कर बता दे रहे हैं किस तरीके से हमें करना है। तो जो दूसरा पट्टी हमारा है पीसेस, सॉरी, उसको हम रखेंगे रेड वाला और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए रेड के ऊपर ग्रीन वाला पट्टी रखेंगे और फिर हम सिलाई कर लेंगे।
ये देखिए इस तरीके से जहाँ से हमने निशान लगाया है वहीं पर हमने सिलाई को रखना है और पट्टी को और सिलाई कर कर यहाँ कॉर्नर पर हमें ख़त्म कर देना है। तो इसको भी हमें करने कर लेना है उल्टा, उसके बाद में हमको कटिंग कर लेना है। तो ये देखिए हमने दूसरे साइड भी हमें इसी तरीके से करना है सिलाई और फिर इधर भी हमें ख़त्म कर देना है सिलाई कर कर। ये देखिए इस तरीके से हमारा ये तैयार हो गया और इस साइड भी हमें सेम ही करना है। तो हमने दो पीसेस में कर कर बताया है, दो हमने पहले से कर लिया था, तो और आगे आप लोग को बता दे रहे हैं किस तरीके से हमें करना है। तो देखिए जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर हम कर देंगे कटिंग। तो हमने कटिंग कर दिया और फिर हमने जो वाइट वाला पीसेस लिया था उसको हमें इस तरीके से रखना है। जहाँ पर हमने निशान लगाया था कटिंग कर कर वहीं हमें रखना है और फिर हमें सिलाई कर कर यहाँ पर हमें ख़त्म कर देना है। आप लोग ध्यान से देखिएगा तभी आप लोग के समझ में आएगा। ना आपको कमेंट करने की ज़रूरत पड़ेगी, ना व्हाट्सएप पर मैसेज करने की ज़रूरत पड़ेगी कि हमें समझ में नहीं आया। तो देखिए हमें फिर दूसरे साइड इसी तरीके से रखना है और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर लेना है। तो देखिए इस साइड भी हमने सिलाई कर लिया। तो हमें इस तरीके से हमें कटिंग कर देना है, अच्छे तरीके से बराबर कर कर हमें कटिंग करना है। तो देखिए हमने कटिंग कर दिया और फिर दूसरे पीसेस में लेंगे इसी तरीके से और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर लेंगे इस साइड। ये देखिए हम आप लोग को दो पीसेस में अच्छे तरीके से कर कर बता दे रहे हैं। ये हमें अगर आपको एक फ्लावर बनाना है जैसे कुशन कवर में तो आप इसी तरीके से बना सकते हैं। तो आपको इस तरीके से चार पीसेस की ज़रूरत पड़ेगी इस। तो इस साइड भी हमने देखिए उस तरीके से कर लिया था और इस साइड भी हम इसी तरीके से कर लेंगे। तो देखिए हमने दो पीसेस में इस तरीके से कर लिया था और दो हमने पहले से कर कर रख लिया था और दो हमने आप लोग को कर कर बता दिया, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता। तो I hope आप लोग को हमारे बताने का तरीका समझ में आ रहा होगा और अगर आप लोग को हमारे बताने का तरीका समझ में ना आए तो देखकर भी समझ सकते हैं। तो देखिए हमने और पहले से कर कर रखा था। तो ये हमारा चार पीसेस में है। जो एक्स्ट्रा है उसको अच्छे तरीके से बराबर कर कर कटिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से चारों साइड से। तो जितना भी हमारा पीसेस है पूरे पीसेस का हम जो एक्स्ट्रा है उसको हम ख़त्म कर देंगे कटिंग कर कर। तो ग्रीन हमने ज़्यादा रखा है इसीलिए उतना खिल नहीं रहा है जो हमारा डिज़ाइन है। अगर आप लोग वाइट ज़्यादा रखेंगे या रेड ज़्यादा रखेंगे तो और भी प्यारा लगेगा। तो आप लोग अगर बना कर ये इस कलर में बनाना चाहते हैं या किसी भी कलर में तो आप ग्रीन ज़्यादा मत रखिएगा, वाइट या रेड रखिएगा तो और प्यारा लगेगा।
तो देखिए जो हमारा ग्रीन वाला पीसेस था उसको हमने ले लिया है और ये वाले पीसेस को लिया है। तो देखिए जो हमारा ग्रीन वाला साइड है उस साइड से हमें नहीं रखना है पीसेस को, जो हमारा रेड वाला साइड है, वाइट वाला साइड है उस साइड से रखना है। तो देखिए हमने एक साइड कर दिया, दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए हमने दोनों साइड सिलाई कर लिया और अब इसको कटिंग कर देंगे। तो ये हमारा एक पट्टी बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए दूसरा पीसेस भी आप लोग को कर कर बता दे रहे हैं। तो देखिए हमें ग्रीन को रखना है और ये देखिए इस तरीके से आएगा। हमें ग्रीन रखना है और ये वाले पीसेस को रखना है। दोनों को अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर लेना है। तो देखिए हमने सिलाई कर लिया, दूसरी साइड भी सेम ही रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम सिलाई कर लेंगे। तो इस साइड भी हमने इस तरीके से रखा और हमने सिलाई कर लिया है। तो देखिए हमने सिलाई कर लिया, अब इसको हम कटिंग कर देंगे। तो हमने कटिंग भी कर दिया। फिर हमें दूसरी साइड रखना है ये ग्रीन वाला पीसेस और इसको अच्छे तरीके से बराबर कर लेंगे और फिर हम सिलाई करेंगे। तो ये देखिए हमारा दोनों साइड हो गया और इसमें भी हम दोनों साइड ग्रीन वाला जो हमारा पीसेस है उसको रखेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए सिलाई कर लेंगे। तो ये हमारा तीन पट्टी बनकर तैयार हो गया है। तो इसे हमें इस तरीके से ज्वाइंट करना है। तो इसको हमने दोनों को आपस में मिलाते हुए अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हमने सिलाई कर लिया। तो देखिए हमें इस तरीके से इस साइड भी हमने सिलाई कर लिया, दोनों साइड से अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हमने सिलाई कर लिया। और ये देखिए इस साइड भी हमें ये वाला पट्टी लेना है। ये दो पट्टी को हमने ज्वाइंट कर दिया, तीसरा भी लेंगे और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम सिलाई कर लेंगे। तो देखिए हमने सिलाई कर लिया इस साइड भी और अच्छे तरीके से बराबर करते हुए। तो देखिए हमने दोनों साइड सिलाई कर लिया और ये हमारा जो डिज़ाइन है इसका फिनिशिंग देखिए इस तरीके से बनकर कंप्लीट हुआ है। इसको अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम चारों साइड से कटिंग कर लेंगे जो एक्स्ट्रा है। ये देखिए इस तरीके से। अब आप चाहे तो इस, इसमें पट्टी लगाइए और अगर आप चाहे तो पट्टी ना लगाइए। इसी तरीके से एक एक कर कर ज्वाइंट कर दीजिए। दोनों साइड से बहुत ही प्यारा लगेगा। आप अगर चा, बनाना चाहे रखना चाहे पट्टी तो रेड का वाइट का रख सकते हैं। अगर आप ना रखना चाहें तो ना रखिए। अगर आप पट्टी लगाएंगे तो दो इंच ढाई इंच तीन इंच अपने हिसाब से रखिए और एक एक कर कर ज्वाइंट कर दीजिए। तो आप छोटा बड़ा में रख सकते हैं, बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा लगता है बनने के बाद। I hope आप लोग को डिज़ाइन पसंद आया होगा। अगर आप लोग को डिज़ाइन पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें और जो मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और इसी तरीके से आप लोग देख नई नई वीडियो। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय बाय, दुआओं में याद रखिएगा।